Good morning students, DJ sir classes में मैं रामबाबू आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, मैं reasoning गुरु आपके लिए स्पेशल reasoning क्लास लेके आया हूं, जहां पे आपको सीखने को मिलेगा बहुत कुछ, बहुत ज़्यादा। दोस्तों, मैं आपके लिए एक स्पेशल टॉपिक लेकर आया था, डायरेक्शन। डायरेक्शन में मैंने बहुत सारे बेसिक मेथड बताए थे आपको, बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक्स बताए थे किस प्रकार से आपको ये करना है। और इसके लिए आपको dj sir classes पे जाइए और वहाँ पे देखिए, मेरे बेसिक फंडामेंटल आपको मिलेंगे। बेसिक फंडामेंटल के बाद बहुत सारे उसके अंदर आपको अच्छे क्वेश्चंस मिलेंगे, एमसीक्यू क्वेश्चंस मैं आपको सोल्व कराऊंगा यहाँ पे। लेकिन दोस्तों, मेरे पास इतना पर्याप्त टाइम नहीं होता है कि मैं आपको हर क्वेश्चन से आप सोल्व करा पाऊँ। फिर भी मैं कोशिश करता हूँ कि दस पंद्रह क्वेश्चन जो भी होते हैं आपको बताऊं। और उसके बाद अब ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चंस को देखना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा आप क्वेश्चंस को सोल्व करना चाहते हैं, तो मेरे ऐप्स पे जाइए और dj sir classes apps पे जाइए और वहाँ से reasoning क्लासेस को देखिए, जहाँ से आपको RB Sir के नाम से बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे reasoning में। तो दोस्तों, हमारा टॉपिक था डायरेक्शन। डायरेक्शन की बात कर रहे थे हम। डायरेक्शन यानी दिशा। डायरेक्शन में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि हमें दिशाओं की जानकारी होना चाहिए। जब हमें दिशाओं की जानकारी होती है तो ही तो हम डायरेक्शन, जिस चीज़ का हमारा मुख्य उद्देश्य क्या है, हमारा मुख्य उद्देश्य है डायरेक्शन यानी दिशा। तो दिशाओं के बारे में हमें जानकारी होगी तो ही हम डायरेक्शन को आगे बढ़ा पाएंगे। डायरेक्शन में मैंने कई बार आपको बताया, मेरे बेसिक फंडामेंटल को आप देखेंगे तो उसमें आप देखेंगे कि किस प्रकार से मैं डायरेक्शन को बता रहा था कि लेफ्ट साइड राइट साइड दिशाएं कितनी होती है, उप दिशाएं कितनी होती है, ये हमने पहले बात की थी। उप दिशाओं के बारे में बात कर रहे थे, तो उप दिशाएं क्या होती है, दिशाएं क्या होती है। कई बार लेफ्ट राइट का पता नहीं होता है, बच्चा सोचता है कि सर हमें पता ही नहीं होता है कि हम किस तरफ है, हम तो पूर्व में बैठे हुए हैं तो उत्तर की तरफ कॉपी मोड़ेंगे क्या। नहीं, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। इसके लिए मैंने आपको सारी चीजें बताई थी पहले। तो आपका स्वागत, एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका dj sir classes में। रामबाबू वर्मा आपका स्वागत करता है। और आ जाइए फटाफट अपने टॉपिक पर, जिसका नाम है डायरेक्शन यानी दिशा, दिशा परीक्षण। दिशा परीक्षण में बात करते हैं तो देखिए दोस्तों, दिशा के अंदर मैंने आपको बताया था कि दिशाएं चार होती है। वही बात हम दोबारा नहीं करके आगे बढ़ते हैं। दिशाएं चार होती है, उत्तर, दक्षिण, पूरब और पश्चिम।
पश्चिम, ये चार दिशाएं होती है, यानी कि north, east, west and south, ये चारों न्यूज़ यानी चार दिशाएं होती है। चार दिशाओं के बारे में बात की थी मैंने। मैंने बोला था आपको कि कई बार हमें पता नहीं होता है कि जैसे ये हमारा उत्तर दक्षिण तो हो जाता है, अगर ऐसे लिखा गया है, इसको उत्तर मान लिया हमने, इधर उत्तर है और ये हमारा दक्षिण है, तो दोस्तों हमें ये पता नहीं होता है सर क्या करूं, पूरब कहाँ लिखूं, या पूर्व लिखूं या फिर यहाँ पे पूर्व लिखूं। तो दोस्तों ऐसी परिस्थिति में हमें ज़्यादा ये नहीं करना है कि ज़्यादा सोच विचार करने का टाइम भी नहीं होता। हम क्या करेंगे, डायरेक्ट पता लगाएंगे कि जो उत्तर दिशा होती है उसकी राइट और यानी कि घड़ी की दिशा में क्लॉकवाइज पूर्व होता है। उत्तर दिशा के क्लॉकवाइज चलने पे पूरब आता है और एंटी क्लॉक चलने पर पश्चिम आता है। किस दिशा में आता है? क्लॉकवाइज चलने पर पूर्व आता है। जब हम क्लॉकवाइज चलेंगे तभी हमारे पास में क्या आएगा, पूर्व आता है, ये पूर्व आता है। तो यहाँ पूर्व हो गया, तो दोस्तों ये क्या हो गया हमारा, पश्चिम हो गया। किसी भी डायरेक्शन में चले तो बात हमारी दिशाओं की चल रही थी। दिशाएं चार होती है, दिशाएं हमारे पास चार होती है और सब डायरेक्शन, इसकी जो सब डायरेक्शन होती है वो सब डायरेक्शन भी चार होती है। तो टोटल हमारे पास काउंट करते हैं तो टोटल हमारे पास आठ दिशाएं होती है। टोटल कितनी दिशाएं होती है? आठ दिशाएं हमारे पास होती है। अब आठ दिशाओं में उप दिशाओं का मैंने बताया था चार उप दिशाएं होती है। तो उप दिशाएं कहाँ पे होती है? ये जो बीच में जो दे रखा है ये इसकी चार उप दिशाएं हैं। ये देखिए चार उप दिशाएं ये बीच में जो, यानी कि दो दिशाओं के बीच में जो होती है वो उप दिशा होती है, या उत्तर और पूर्व दिया है तो ये उत्तर पूर्व, ये उत्तर पूर्व इसकी उप दिशा हुई। और यहाँ पे उत्तर और पश्चिम के बीच में उत्तर और पश्चिम, उत्तर और पश्चिम इसकी उप दिशा हुई। यहाँ पे दक्षिण पूर्व है तो ये दक्षिण और पूर्व इसकी उप दिशा हुई। और यहाँ पे दक्षिण और पूर्व, सॉरी इधर दक्षिण पूर्व है तो दक्षिण पश्चिम है, सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा अपनों ने, ये दक्षिण पश्चिम है, ये दक्षिण पश्चिम है और ये दक्षिण पूर्व है, ये दक्षिण पूर्व है, ये दक्षिण दक्षिण पूर्व है। ये देखो दोस्तों दक्षिण पूर्व, बिल्कुल हमारे पास चार दिशाएं हो गई है, चार दिशाएं और चार उप दिशाएं हो गई। अब बात हमारी दूसरी आती है कि यार हमारी उप दिशाएं तो आ गई यहाँ पे, तो भैया उप दिशाओं के साथ में फिर एंगल भी होते हैं। ये वाला एंगल होता है, ये वाला बीच में जो एंगल बनते हैं, ये वाले एंगल होते हैं, ये वाले एंगल है। तो दोस्तों इनको बार बार ही रिपीट करने की जरूरत नहीं है, ये मैं पहले आपको बता चुका हूँ। पिछले मेरे बेसिक फंडामेंटल में देखेंगे तो मैंने इनके बारे में आपको सब बताया इस वाले एंगल को क्या बोलेंगे, इस वाले एंगल को क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं। ठीक है, ये सारी सिचुएशन मैंने पहले आपको बता चुका हूं कि क्या बोलना है। अब आता है हमारा नेक्स्ट, चलते हैं इसी में, ये चीजें तो है। लेफ्ट राइट की बात करेंगे तो लेफ्ट राइट में कई सारे स्टूडेंट को ये पता नहीं होता लेफ्ट राइट क्या होता है, और होना भी स्वाभाविक है कि कई प्रकार से इधर उधर होते हैं, उसका जो डायरेक्शन बदलती है, जिस तरफ चेहरा बदलता हमारा, जिस तरफ चेहरे की चेहरे का डायरेक्शन होता है उस तरफ से हमें देखना रहेगा कि हमें क्या करना है। अब मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ये बैठा हुआ है, ये हमारी एक सीधी रेखा बनी हुई है, तो यहाँ पे जब किसी व्यक्ति का मुंह उत्तर दिशा में है, इस प्रकार से इसका नॉर्थ में इसका मुंह है, तो नॉर्थ डायरेक्शन में मुंह होने के कारण ये इसका लेफ्ट हुआ और ये राइट हुआ। सबसे फर्स्ट बात ही आप ये ध्यान में देंगे कि लेफ्ट राइट क्या होता है, लेफ्ट राइट किधर होता है। तो पहले ये देखिए आप कि जिस डायरेक्शन में आपका मुंह होता है उस डायरेक्शन के अकॉर्डिंग ही आपको बनाना है कि लेफ्ट किधर राइट किधर। तो इसके लिए मैंने आपको एक बेसिक फंडामेंट बताया था कि भाई ये मेरा हाथ है, लेफ्ट हैंड का यूज करेंगे, ये माय लेफ्ट हैंड, अरे राइट हैंड इज गुड है बट लेफ्ट हैंड इज भी गुड है। यहाँ पे देखेंगे तो ये लेफ्ट हैंड है हमारा। लेफ्ट हैंड में मैंने बताया था जिस तरफ हमारी हथेली होती है, जिस तरफ हथेली होती है वो राइट साइड होती है, जिस तरफ हमारी स्क्रीन होती है वो लेफ्ट साइड होती है। तो हम इस हैंड को जिस तरफ मोड़ेंगे हमारी डायरेक्शन चलती रहेगी। तो यहाँ पे मैंने इसको ऐसे रखा तो ये इसका राइट साइड हो गया और ये इसका लेफ्ट साइड हो गया। अब हम राइट साइड में मुड़ते हैं, यानी इसको बोलेंगे ये वाला जो बाग होता है ये वाला राइट साइड को बोलते हैं दायां, और ये वाला जो बाग होता है इसको बोलते हैं बायां। दायां बायां, ये दायां बायां हो गया हमारा, इधर दायां और इधर बायां हो गया। देखिए आप, तो दाएं बाएं में क्या करते हैं कि ये राइट है और ये लेफ्ट है। अब आपको जैसे बोला जाए कि बार बार ही बोला जाए दायां मुड़िए दायां मुड़िए, ये दायां ये दायां, तो दोस्तों जब दायां दायां बोलता है तो आपको क्लॉकवाइज चलना है। क्लॉकवाइज, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन को देखना है। क्लॉकवाइज का मतलब है जिसको हम बोलते हैं दक्षिणाव्रत, या ये नाम भी याद रखना आप, दक्षिणाव्रत कहते हैं इसको, क्लॉकवाइज को। और बायां की बात चलती है तो बायां बायां मुड़ने का मतलब है, बायां बायां चलने का मतलब होता है इसमें कि आपको एंटी क्लॉक मुड़ना है, एंटी क्लॉक।
एंटी क्लॉक वाइज आपको मुड़ना है, तो इसको बोलते हैं वामाव्रत। क्या बोलते हैं इसको? एक दक्षिणाव्रत होता है और एक वामाव्रत होता है। तो दोस्तों अब देखिए आप यहाँ पे दक्षिण में मुड़ने का मतलब है घड़ी की दिशा में मुड़ेंगे। तो दोस्तों घड़ी कैसे चलती है? घड़ी इस प्रकार से चलेगी, आपकी घड़ी की दिशा एंटी क्लॉकवाइज कैसे चलेगी? घड़ी की विपरीत दिशा ऐसे चलेगी। तो अब ये यहाँ पे पता लगाने के लिए अगर आपको कोई कहे कि दाएं ओर मुड़िए, दाएं ओर चले, फिर बोलता दाएं चलो, ये दाएं चले, फिर बोला दाएं चलो, फिर दाएं ऐसे, फिर दाएं चलो। तो दोस्तों मैंने क्या किया, घड़ी की दिशा में चला। मैं किस दिशा में चला? घड़ी की दिशा में। देखो आप बिल्कुल घड़ी की डायरेक्शन में चलेंगे। लेकिन अगर एंटी क्लॉक की बात चलती है यानी कि बाएं ओर मुड़िए, तो कैसे चलेंगे? बाएं ओर का मतलब आप खुद ही देखिए, एंटी क्लॉक, तो एंटी क्लॉक ये बायां मुड़ गए, फिर बाएं मुड़े, फिर बाएं मुड़े, तो ये देखो आप घड़ी की कौन सी दिशा हुई? एंटी क्लॉकवाइज हुई। दोस्तों समझ में आया होगा आपको कि किस प्रकार। अरे भाई डायरेक्शन का मतलब होता है क्या है? दिशा। तो जब आपको ये पता रहेगा दिशा, तभी तो आप क्वेश्चन क्या करेंगे, आप क्वेश्चन किस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे आप बताइए। जब आपको ये पता होगा तभी तो क्वेश्चंस को सोल्व करेंगे हम। अगर ये पता नहीं तो क्वेश्चन कैसे सोल्व कर पाएंगे दोस्तों। इसलिए पहले आपको ये सोल्व करना पड़ेगा, आपको समझना पड़ेगा। अब मैं ऐसे बना देता हूं, इस प्रकार से लाइन बनी हुई है, बताइए आप। अब इसमें आपको पूछा जाए लेफ्ट किधर राइट किधर है। दोस्तों अगर मैं इसका मुंह ऐसे कर देता हूं, इधर मुंह करके बैठा हुआ है कोई, ये पी है हमारा, ये पी का मुंह इस डायरेक्शन में है। अब आपका लेफ्ट किधर है और राइट किधर है? तो दोस्तों लेफ्ट राइट आपको बताना है जब इसका मुंह इस डायरेक्शन में है, इस डायरेक्शन में मुंह करके बैठा है। तो दोस्तों मैंने आपको बताया था कि ये जो लेफ्ट हैंड है, जो लेफ्ट हैंड है, इस लेफ्ट हैंड को देखिए और इसको जहां भी है उस तरफ रखिए, राइट को नहीं रखना है। अगर आपने राइट को रखा तो फिर रॉन्ग हो जाएगा हमारा क्वेश्चन। तो हमने लेफ्ट को ऐसे रखा, तो जैसे मैंने लेफ्ट को ऐसे रखा तो दोस्तों यहाँ देखिए कि ये लेफ्ट में हथेली ऊपर है, तो जिस तरफ हथेली होती है उसको राइट साइड बोलते हैं, जिस तरफ स्किन होती है उसको लेफ्ट साइड बोलेंगे। ये राइट है और ये क्या है, लेफ्ट साइड हो गई हमारी। समझ में आया होगा ना आपको दोस्तों। अब हमेशा एक बात याद रखिए, कोई भी व्यक्ति चलता है, कोई भी व्यक्ति चल रहा है, बार बार घूम रहा है, तो इसका मतलब ये है अगर राइट साइड में चल रहा है या लेफ्ट में चल रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, लेकिन जो व्यक्ति जिधर मुंह करके बैठा है उसकी अपोजिट डायरेक्शन में ही आप इसको घुमाते हैं। जैसे ये है, इसका मुंह इधर है तो हमेशा ये इस प्रकार से राइट चलता जाएगा, ये राइट चला, फिर राइट चला, फिर राइट चला, ये लेफ्ट चला, फिर लेफ्ट चला, फिर लेफ्ट चला। देखिए आप, ये घड़ी की दिशा में चल रहा है और ये घड़ी की उल्टी दिशा में चल रहा है, लेफ्ट राइट लेफ्ट राइट। समझ में आया आपको?
बिल्कुल किधर भी मुंह हो, आप टेंशन नहीं कीजिए, किधर भी मुंह हो कोई भी फर्क नहीं पड़ता है आपका, बस आप लेफ्ट हैंड से यूज करके आप ये कर सकते हैं। नीचे मुंह करके बैठा है तो भी ऐसे देख लीजिए, अगर ऐसे मुंह है उसका इस प्रकार से तो कोई बात नहीं दोस्तों, इस हैंड को ऐसे रखेंगे, ये रखा तो ये लेफ्ट हो गया, ये राइट हो गया। सबसे बेहतरीन तरीका, बहुत अच्छे हैं, इन सब चीज़ों को आप सोल्व कर सकते हैं। एंगल्स में देखिए आप, एंगल्स यहाँ पे सभी में एंगल बने होते हैं। ये देखिए सब चीज़ें पढ़ा चुका हूँ मैं, ये सब बता दिया मैंने, एक बार फिर मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ आपकी मेमोरी के लिए कि आप इसको अच्छा पढ़ेंगे तो आपको और अच्छा समझ में आएगा ये, इसलिए आपकी मेमोरी वापस आ जाएगी। यहाँ पे जो चीज़ आपने पढ़ी थी और वो आपके दिमाग से अगर धुंधली हो गई है तो फिर मैं दोबारा बता दिया भाई दोस्तों, ये सारी चीज़ें मैं बता रहा हूँ दोबारा। और आप है ना जब मेरी क्लास पढ़ते हैं दोस्तों, तो मेरी क्लास पढ़ने के बाद है ना आप मेरे को कमेंट करके बताया करो कि आपको कैसा लगा कैसा नहीं लगा। आपको अच्छा समझ में नहीं आ रहा तो भी बता सकते हैं, और आपको अच्छा लग रहा हो तो भी बता सकते हैं, ताकि मैं अगर हो सकता है मैं कुछ बताना भूल गया हूँ या मैं बता नहीं पाया हूँ तो वो भी कोशिश करूँगा कि आपको वो भी लाके बताऊँ, वो भी आपको समझाऊँ यहाँ पे। और जो क्वेश्चंस आपको समझ में नहीं आते वो क्वेश्चंस भी आप मुझसे पूछ सकते हैं, तो मैं वो भी बता सक बताऊंगा आपको बिल्कुल। आप बिल्कुल टेंशन नहीं करें दोस्तों, रेलवे की भर्ती बहुत जल्दी आपके पास आने वाली है। रेलवे के अलावा आप बैंक और एसएससी में भी इसका यूज़ कीजिए, बैंक एसएससी में भी यही चीज़ें आती है। लेकिन ये जब भी करेंगे, जब आप प्रैक्टिस करेंगे और मेरे साथ जुड़े रहेंगे और मुझसे पूछते रहेंगे, मेरे साथ कमेंट करेंगे, तो दोस्तों ये शॉर्ट वीडियो नहीं है, ऐसा छोटा वीडियो भी नहीं रहेगा कि आप एक सेकंडों में क्वेश्चन सोल्व करा रहे हैं, ऐसा नहीं है। बिल्कुल मेरे ऐप्स पे आपको पूरा एडवांस मिलेगा, पूरा का पूरा पढ़ने को मिलेगा, और बिल्कुल आप एक reasoning गुरु की बातें मुझसे सब हर चीज़ सीख सकते हो, समझ सकते हो। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, बातें चलती रहेगी हमारी, अच्छी अच्छी बातें और भी आती रहेगी, मोटिवेशन क्लासें भी रहेगी, बट अभी तो हम क्लास की क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। डायरेक्शंस के बाद आते हैं एंगल की बात करते हैं, तो इसमें एंगल और एंगल्स भी आते हैं। एंगल, एंगल यानी कोण, कोण जानते ही हो, कोण किसे कहते हैं भाई, सब जानते हैं, मैं बताने की जरूरत ही नहीं है कोण किसे कहते हैं। जहाँ पे दो रेखाएं मिलती है उस बिंदु को कोण बोलते हैं, ये कोण बन गया इस प्रकार का। तो डायरेक्शंस में भी एंगल्स बनते हैं, यानी दो दिशाओं के बीच में 90 डिग्री का कोण बनता है और ये 90 डिग्री का कोण बनता है। दो दिशाओं के बीच में, दो डायरेक्शन के बीच में 90 डिग्री का कोण बनता है। लेकिन दोस्तों उपदिशाएं जो होती है वो 45 डिग्री के कोण पर होती है।
उपदिशाएं 45 डिग्री के कोण पर होती है। अंडरस्टैंड? यानी कि दिशाएं कितने पे होती है? दिशाएं 90 डिग्री पे होती है और उपदिशाएं 45 डिग्री के एंगल पर बनी होती है। अंडरस्टैंड? अब इसमें आगे बढ़ते हैं। बात यह आती है कि बाएं ओर मुड़ने की बात करते हैं। फिर अगर बाएं ओर चल रहा है कोई, बाएं ओर का मतलब है क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज चल रहा है। बाएं ओर का मतलब है क्लॉकवाइज चलता है और क्लॉकवाइज को बोलते हैं, अभी हाल पढ़ा था हमने, दक्षिणाव्रत, दक्षिणाव्रत दिशा बोलते हैं इसको। और सॉरी दाएं ओर को बोलते हैं, दाएं ओर को सॉरी यहाँ पे दायां लगाएंगे, दायां है दायां, इसमें दायां, ये दायां है, दायां है। और बाएं ओर को बोलेंगे, ये बायां भाग है इसका, बाएं ओर चलने का मतलब है एंटी क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, यानी इसको बोलते हैं वामाव्रत। दोस्तों बहुत शानदार तरीके से मैंने आपको बिल्कुल एडवांस पढ़ाया है। आपको ये दिशाओं में, दिशाओं में दिशाओं की जानकारी मिलेगी तो ही तो पढ़ेंगे हम। दिशाओं में और कुछ भी नहीं है, बस आपको दिशाएं, एंगल और रिफ्लेक्शन की जानकारी होना चाहिए, जिसमें सोच लो आप सब पढ़ चुके हैं। बायां दायां इसी में जब कोई व्यक्ति, ये जीरो डिग्री है, जीरो डिग्री से चलता है, दाएं ओर चला तो ऐसे चलाएंगे दाएं ओर, इस प्रकार से दाएं ओर चलेगा ये व्यक्ति, इस प्रकार से दाएं ओर चलेगा। लेकिन अगर बाएं ओर चलता है, यहीं पे देखिए आप, बाएं ओर चलता है, ये यहाँ पे आप देखिए जीरो डिग्री है तो यहाँ पे नब्बे डिग्री हो गया, ये 180 डिग्री हो गया और ये 270 डिग्री हुआ और ये यहाँ पे 360 डिग्री वापस इस तरफ से 360 डिग्री हो गया। जीरो डिग्री ऐसे शुरू किया था, जीरो डिग्री से इस प्रकार से चले गए और इस प्रकार से घूमेंगे। क्यों? क्योंकि क्लॉकवाइज घड़ी की दिशा में हम दाएं ओर चलते हैं, लेकिन अगर बाएं की बात चला, बाएं ओर की बात चलेगी तो फिर कोई टेंशन भी नहीं है, ऐसी चलने दो, बात चलती है तो उत्तर है, ये पूर्व है और ये पश्चिम है, ये यहाँ पे दक्षिण है और ये इसका पश्चिम है। अब हम घड़ी की विपरीत दिशा में चल रहे हैं। ये कब की बात चल रही दोस्तों? ये हमने दाएं की बात करी है, ये हमारा दायां है। अब बाएं ओर की बात चली कि हमें बाएं ओर चलना है तो ये जीरो डिग्री है, ये जीरो डिग्री से बाएं चलेंगे, ऐसे चलेंगे। क्यों? क्योंकि बाएं का मतलब क्या था? मैंने बोला था बाएं का मतलब है किस दिशा में चलेंगे, एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो एंटी क्लॉकवाइज चल रहे हैं और एंटी क्लॉकवाइज में इस प्रकार से चलना पड़ेगा। घड़ी कभी ऐसे चलती है क्या, बारह बजे से नौ बज गई हो ऐसे, फिर छह बज गई हो, फिर तीन बजे, ऐसे नहीं चलता कभी। तो इस प्रकार से ऐसे चल रहे हैं, इस डायरेक्शन में चले और इस डायरेक्शन में चले तो जीरो डिग्री, फिर यहाँ पे नब्बे डिग्री, अब यहाँ पे नब्बे डिग्री रहेगी, यहाँ पे एक सौ अस्सी डिग्री रहेगी और यहाँ दो सौ सत्तर डिग्री रहेगी और लास्ट में यहाँ तीन सौ साठ डिग्री आ जाएगी। तो दोस्तों एंगल में भी मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। देखिए कि किस प्रकार से क्लॉकवाइज चलते हैं, बाएं दाएं ओर चलते हैं, किस प्रकार से बाएं ओर चलते हैं, दाएं ओर ऐसे चलेंगे और बाएं ओर ऐसे चलेंगे। दोस्तों मजा आया, समझ में आया, बहुत अच्छी बात है, समझ चुके हैं। अब हम इसके क्वेश्चंस करेंगे, बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन है दोस्तों। देखिए क्वेश्चन आ गया हमारा स्क्रीन पे, क्वेश्चन है, देखिए अच्छे से पढ़िए इसको, क्या लिखा हुआ है। एक्स ने सीधा, एक्स कोई पर्सन है, एक्स ने सीधा दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया, दक्षिण दिशा में चल रहा वो, पांच मीटर का फासला चलकर बाएं ओर मुड़ता है और तीन मीटर चला, उसके बाद वह दाहिनी ओर मुड़ा और पांच मीटर और फिर पांच मीटर फिर चला। अब एक्स किस दिशा में मुंह करके खड़ा है? तो दोस्तों दायां बायां याद होना चाहिए, मैंने बोला था आपको दिशाओं की बात चल रही है तो दायां बायां निश्चित रूप से आना चाहिए, नहीं तो क्वेश्चंस में हम इधर उधर भटक जाएंगे, पता नहीं कहाँ जाएंगे, कहाँ जाएंगे, किस दिशा में जाएंगे, कहाँ पहुँच जाएंगे। तो चार दिशाएं तो चार होती है, तो पता नहीं फिर चार दिशा में से कौन सा आंसर आएगा, वो आप खुद भी देख जान सकते हैं। तो सही साथ चलना पड़ेगा हमें इसके लिए। तो एक्स ने सीधा दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया, दक्षिण की ओर एक्स ने शुरू किया, तो कोई एक बिंदु मान लेते हैं, ये कोई पॉइंट है, यहाँ से यहाँ से दक्षिण दिशा क्या है, जिस तरफ हमारा मुंह होता है वो हमारी उत्तर दिशा होती है, तो ऊपर हमारा सामने मुंह है तो उधर ही हमारी उत्तर दिशा है, तो नीचे पांव की तरफ दक्षिण दिशा हो जाएगी, ऐसे है। तो दक्षिण यानी एक्स ने सीधा दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया, वह पांच मीटर का फासला चलकर बाईं ओर मुड़ गया, यानी ये कितना चला दोस्तों, यहाँ पांच मीटर चला, यहां से कितना चला है ये पांच मीटर। पांच मीटर चलने के बाद वो बाईं ओर मुड़ता है, यानी मैंने बोला था बायां, अब दायां बायां का फिर वो हो गया। तो हम क्या करेंगे, लेफ्ट हैंड को लेंगे और लेफ्ट हैंड को यहाँ पर रख के देख लेंगे, ये भाई हमने ऐसे रखा, ज्यादा भी नहीं, हाथ टूट जाए ऐसा काम भी नहीं करना दोस्तों। यहाँ पे देखिए इसको इस प्रकार से ऐसे रखा हमने, तो मैंने बोला था हथेली की तरफ राइट होता है और इस ओर क्या होता है, लेफ्ट, स्क्रीन की तरफ लेफ्ट होता है। तो इधर लेफ्ट हुआ और इधर राइट हुआ, और वो क्या कहता है, पांच मीटर फासला चलने के बाद बाएं ओर मुड़ता है। तो दोस्तों बायां किधर है इसका? ये बायां है, ये बाएं ओर मुड़ गया है। लेफ्ट को ही बायां बोलते हैं। तो ये बाएं ओर मुड़कर तीन मीटर चला। ये अब कितना चला है ये यहाँ पे तीन मीटर चला, ठीक है, तीन मीटर चला। उसके बाद वह दाहिनी ओर मुड़कर पांच मीटर चला। अब दोस्तों फिर अब कि, किस ओर मुड़ रहा हो? दाहिनी ओर मुड़ रहा हो, पांच मीटर। देखो इसमें एक्स ने सीधा दक्षिण की ओर चलना प्रारंभ किया, वह पांच मीटर का फासला चलकर बाएं ओर मुड़ता है, बाएं ओर मुड़ गया हो और तीन मीटर चला, ये तीन मीटर चल गया। उसके बाद वह दाहिनी ओर वह दाहिनी ओर मुड़ा, उसके बाद वो दाएं ओर मुड़ रहा। दोस्तों अब यहां से दाएं ओर जा रहा हो, तो मैंने बोला था फिर वापस हैंड को देखते हैं, हैंड को रखा, अब ये हमारा लेफ्ट हुआ ऊपर और नीचे क्या हो गया, राइट हो गया। हथेली की तरफ राइट होता है दोस्तों हमेशा ही। तो अब ये राइट, राइट का मतलब दाहिनी ओर मुड़ता है। अब वो दाहिनी ओर मुड़कर पांच मीटर चलता है। तो दोस्तों ये यहीं से दाहिनी ओर मुड़ गया, किस ओर मुड़ गया ये? दाहिनी ओर। उसके बाद वो दाहिनी ओर मुड़ा और पांच मीटर, फिर पांच मीटर चला। अब एक्स किस दिशा की ओर मुख करके खड़ा है? देखो दोस्तों अब किस दिशा की ओर मुख करके खड़ा, आप देखिए इस ओर चला था ये, बिल्कुल क्वेश्चन में वही है। पहले वो आ, वह बाएं ओर मुड़ा, कोई बात नहीं, बाएं ओर मुड़ा। उसके बाद लेफ्ट में लेफ्ट राइट है, दाहिनी ओर मुड़ा, तीन मीटर चला, फिर ये पाँच मीटर चला। जैसे वो कह रहा वैसे ही चलाया हमने दोस्तों, बिल्कुल देख लीजिए ये दाहिनी ओर मुड़ा है। घड़ी की दाहिनी का मतलब मैंने पहले ही बोला था दोस्तों कि घड़ी की दिशा को दायां बोलते हैं, घड़ी की दिशा को ही दायां बोलते हैं, और घड़ी की जो विपरीत दिशा होती है उसको बायां बोलते हैं। तो ये विपरीत दिशा में चला था, इसलिए हमने इसको बायां लिखा था इस प्रकार से। तो आप बताइए कि अब इसका मुख किस दिशा में है? दक्षिण दिशा की ओर इसका मुंह दक्षिण में है। समझ में आया दोस्तों? इस प्रकार से इसको बनाएंगे और इसको समझेंगे, और मुझे नहीं लगता है कि कोई कठिन चीज है, बहुत इजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरि ने पूर्व में सत्रह किलोमीटर की यात्रा की। हरि ने पूर्व दिशा में सत्रह किलोमीटर की यात्रा की। अच्छे से समझिए क्वेश्चन को, अच्छे से पढ़िए क्वेश्चन को। हरि ने पूर्व दिशा में सत्रह किलोमीटर की यात्रा की, फिर वह बाएं ओर मुड़कर पंद्रह किलोमीटर आगे बढ़ा।
फिर वह बाईं ओर मुड़कर 17 किलोमीटर आगे बढ़ा, तो अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? कोई टेंशन नहीं है दोस्तों, हरि ने कोई बिंदु बना लेते हैं जहां से मिस्टर हरि शुरू करता है। ये मिस्टर हरि ने पूर्व दिशा में 17 किलोमीटर की यात्रा की, कोई पॉइंट पता नहीं है। यहाँ से हम पूर्व दिशा में चले, ये पूर्व दिशा है, देखो आप ये पूर्व है और आपको पूर्व यही मानना पड़ेगा क्योंकि ये वाली उत्तर दिशा मान लेते हैं हम, हमारा मुंह इधर ही होता तो ये उत्तर है, तो ये पूर्व है, कहीं भी मान सकते हो पूर्व, अब सजेस्ट आपको करना पड़ेगा उसके लिए। तो ये पूर्व दिशा के अंदर उसने यात्रा प्रारंभ की और चला वो 17 किलोमीटर चला। 17 किलोमीटर चकी यात्रा प्रारंभ करने के बाद इसको मान लिया हमने ए बिंदु है, यहाँ से 17 किलोमीटर चला वो, 17 किलोमीटर की यात्रा के बाद वह फिर बाएं ओर मुड़ के 15 किलोमीटर चला। दोस्तों ये हैंड लेते हैं वापस, इसको दाएं बाएं के लिए, ये दाएं बाएं के लिए हैंड का यूज करेंगे। यहाँ रखा, मैंने बोला था स्किन वाला लेफ्ट और हथेली वाला राइट, तो ये ऊपर वाला लेफ्ट हुआ और ये वाला राइट हुआ, तो वो राइट का मतलब, लेफ्ट का मतलब बायां, बाएं ओर की बोल रहा हो दोस्तों, बाएं की बात कर रहा है, तो बाएं ओर मुड़ रहा वो 15 किलोमीटर, तो ऊपर की ओर चलेगा वो, तो यहां से यहां तक ये 15 किलोमीटर मुड़कर यहाँ पे पहुंचा। ठीक है दोस्तों, समझ में आ रहा है? 15 किलोमीटर यहाँ चला है, आगे बढ़ा और फिर बाएं ओर मुड़कर 17 किलोमीटर चला, यानी अब यहां से बाएं ओर मुड़ा, बाएं। अब इसका वापस दायां बायां देख लीजिए दोस्तों, ये देखो हैंड में स्क्रीन की तरफ ये लेफ्ट है और ये राइट है, और लेफ्ट को बायां बायां बोलते हैं, तो ये किस और बाएं ओर मुड़कर 17 किलोमीटर फिर चल रहा है, तो यहाँ से ये बाएं ओर मुड़ा और कितना चला ये 17 किलोमीटर की यात्रा फिर की यहाँ तक। देखो आप बिल्कुल वहीं पे आ गया हो, बिल्कुल यहाँ से बिल्कुल इसी लाइन में 17 ये है, तो ये भी इसके बराबर 17 हो गई, ये 15 हो गई। अब वह अपने प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूरी पर है? प्रारंभिक बिंदु, ये प्रारंभिक यहाँ से जहां से उसने यात्रा प्रारंभ की थी, जहां से उसने उसकी यात्रा प्रारंभ की थी वो उसका प्रारंभिक बिंदु है, यहाँ से यहाँ तक, यहाँ तक पहुंचा, तो वो कह रहा है कि इस बिंदु से अब वो कितनी दूरी पर है। तो दोस्तों कितनी दूरी पे ये आपको बताना पड़ेगा इसको। तो इसकी दूरी बताने के लिए अब यहाँ पे देखिए यहाँ से कितना दूर है, ये देखो ये, ये, ये इसकी डायरेक्शन, ये आपको दूरी बताना है कि ये दूरी कितनी है। तो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक 17 है, 17 ये 15 है, तो ये बिल्कुल एक रेक्टेंगल बना हुआ है, तो ये भी कितना हो गया 15 किलोमीटर। आंसर कितना आ गया हमारा 15 किलोमीटर। कितनी दूरी तय करेगा ये? सी ऑप्शन है 15 किलोमीटर।
समझ में आया कि नहीं आया दोस्तों क्वेश्चन? बहुत अच्छा है, बहुत मजेदार क्वेश्चंस आ रहे हैं इसके। अरे दो, दोस्तों डायरेक्शन का मतलब डायरेक्शन होती है, डायरेक्शन का मतलब डायरेक्शन के क्वेश्चन ही तो आएंगे डायरेक्शन में। तो अगर आपने बेसिक अच्छा क्लियर कर लिया, अच्छा समझ लिया डायरेक्शन को, जो मैं मेरे कंसेप्ट थे, मैंने कितने कंसेप्ट बताए आपको, वो सारे कंसेप्ट है ना ये डायरेक्शन के ही है। इसमें हैंड वाला कंसेप्ट है, बहुत अच्छा है, आपको डायरेक्शन बताएगा, उसको अच्छे से कीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इसका दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन वैसे ही आया, बिल्कुल आप कर सकते हो इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन को, सुमन दक्षिण की ओर 10 किलोमीटर जाती है, सुमन दक्षिण की ओर 10 किलोमीटर जाती है, फिर दाएं ओर मुड़कर 6 किलोमीटर चली, अंत में दाएं ओर मुड़कर 10 किलोमीटर चली, तो बताओ अब वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूर वह किस दिशा में है। दोस्तों सुमन, सुमन नाम की कोई गर्ल्स है, ये दक्षिण की ओर 10 किलोमीटर जाती है। यहाँ से फिर बनाते हैं इसको, यहाँ से सुमन ने चलना प्रारंभ किया, 10 किलोमीटर चली, ये दक्षिण दिशा में 10 किलोमीटर चलती है। यहाँ से दक्षिण दिशा में 10 किलोमीटर जाती है और फिर दाएं ओर मुड़ती है। तो दोस्तों ये हैंड को लेंगे वापस, ये राइट हो गया और ये लेफ्ट हो गया। अब ये दाएं ओर की बात कर रहा है, तो दाएं ओर का मतलब है ये दायां, राइट को क्या बोलते हैं, दायां बोलते हैं। तो इस ओर मुड़ी और इस तरफ चल के कितनी मीटर चली है, 6 किलोमीटर चलती है। ये 6 किलोमीटर की यात्रा यहाँ पे करती है। अंत में दाएं ओर मुड़कर 10 किलोमीटर चलती है। फिर यहां से दाएं ओर, यहां से दाएं ओर मुड़कर 10 किलोमीटर चलती है। पहले देखिए आप, सुमन 10 किलोमीटर चलती है दक्षिण में, फिर दाएं ओर मुड़कर, ये फिर दाएं ओर मुड़ी और 6 किलोमीटर की यात्रा करती है। देखो आप इसमें दाएं ओर सही, बिल्कुल सही मोड़ा हमने, क्या सही मोड़ा क्या हमने, सही मोड़ा क्या बताइए आप, लेफ्ट राइट सही लिखा गया इसको, ऐसे देखिए ना आप यार, आपने कहाँ देखा इसको, बिल्कुल लेफ्ट राइट को देखा ही नहीं आपने। जब इसका मुंह इस दिशा में होता है, इस दिशा में होगा तो ये स्क्रीन की तरफ लेफ्ट इधर हो जाएगा, राइट इधर हो जाएगा, इधर लेफ्ट इधर होगा और राइट इधर होगा। तो आपने कहाँ देखा इसको लेफ्ट राइट को, भाई यहाँ से दक्षिण में चला तो लेफ्ट राइट चेंज हो जाएंगे, क्योंकि पहले मेरा मुंह इधर था तो मेरा राइट इधर था, और अब मेरा मुंह इधर है तो मेरा राइट इधर हो गया। अंडरस्टैंड? तो अब यहां से 10 किलोमीटर दक्षिण की ओर जाती है, फिर वह दाएं ओर, दाएं ओर 6 किलोमीटर चली, दाएं ओर, ये तो बायां है और ये दायां है, ये दाएं ओर चली, वो इधर कितनी चली, 6 किलोमीटर चलती है, 6 किलोमीटर चलती है और अंत में फिर दाएं ओर मुड़ती है। अब ये देखिए हथ, फिर वापस ऐसे हैंड रखेंगे तो ये हथेली होती है, इधर दायां होता है, राइट होता है, तो इस ओर मुड़ेगी ये, तो फिर इस ओर मुड़ी ये, यानी कि दाएं ओर राइट साइड, ये लेफ्ट और ये राइट हुई इसका, ये लेफ्ट और ये राइट है, तो इस तरफ मुड़कर और फिर चलती है ये 10 किलोमीटर चलती है, ऐसे ऐसे और ऐसे 10 किलोमीटर ऐसे चली दोस्तों। अब वो कहता है कि वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर और किस दिशा में है। प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर, दोस्तों इधर से 10 है, ये 6 है और ये 10 है, बिल्कुल यहाँ पे रेक्टेंगल बना हुआ है, एक प्रकार का आयत बना हुआ है। तो यहाँ से इसको अगर हम ऐसे ऐसे न्यू करते हैं तो दोस्तों यहाँ से यहाँ की कितनी दूरी हुई, यहाँ से 6 किलोमीटर है, तो ये दूरी भी हमारी कितनी हो गई, 6 किलोमीटर दूरी तो हमारी यहाँ से हो गई 6 किलोमीटर दूरी। अब ये कहता है कि प्रारंभिक स्थान से, क्या कहता हो ध्यान से देखो, अब वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी वह किस दिशा में है, किस दिशा में है। अब यहाँ पे भी देख लो प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। प्रॉब्लम ऐसे क्रिएट हो सकता है कि एक तो इसका मुंह न्यू पूछा जाएगा इसका मुंह किस दिशा में है, तो इसका मुंह तो उत्तर दिशा में है, लेकिन न्यू कह रहा प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, यानी यहां से यहां किस दिशा में है दोस्तों, पश्चिम में है। किस दिशा में है, पश्चिम में। अब वो न्यू कहता है कि प्रारंभिक स्थान से, प्रारंभिक स्थान से, प्रारंभिक स्थान किस दिशा में है, अगर न्यू पूछता हो प्रारंभिक स्थान किस दिशा में है, तो यहां से ये जब इसकी तरफ देखता है, यहां से इसकी तरफ देखेगा तो ये पूरब हो जाएगा, लेकिन ये न्यू कह रहा है कि प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, तो यहां से न्यू देखेंगे तो पश्चिम है। अब हमारे दोनों के दोनों ऑप्शन हो सकते हैं दोस्तों। अगर आपने थोड़ी सी गलती करी ना तो आपका ऑप्शन ये भी हो सकता है और ये भी हो सकता है, बिल्कुल फिफ्टी फिफ्टी। छह आंसर तो आपके आराम से आ गए, दोनों में छह छह आंसर आ गए, कोई बात नहीं दोनों में। लेकिन अगर इधर से देखेंगे तो पूरब दिखेगा, ए सॉरी इधर से देखेंगे तो पश्चिम और इधर से देखेंगे तो पूरब दिखेगा, तो दोनों ही आंसर हमारे सही आ रहे हैं इसमें। लेकिन अब इसको एक बार फिर से पढ़ना पड़ेगा फिफ्टी फिफ्टी को सही करने के लिए, कि वो कहता है कि वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर वह किस दिशा में है, यानी प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है। तो ये जब दक्षिण था दोस्तों, ये जब दक्षिण था तो अब आपको पता लगाना है कि ये दक्षिण था तो ये दक्षिण है तो ये इसका उत्तर दिशा हो गया, और उत्तर के जस्ट बाद में इधर क्या हो गया, पूरब है, और इधर पश्चिम है। ये वाली जो दिशा है ये पश्चिम है, तो इसका मुख किस दिशा में हुआ, पश्चिम दिशा में। प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है ये, पश्चिम में है। इसलिए दोस्तों हमारा आंसर कौन सा सही होगा, छह किलोमीटर पश्चिम में। समझ में आया दोस्तों? बहुत मजेदार क्वेश्चन है, बहुत मजे आए। और आगे बढ़ते और क्वेश्चंस को देखते हैं। पढ़िए क्वेश्चंस को, क्वेश्चन देखिए। राणा 10 किलोमीटर उत्तर की ओर, राणा 10 किलोमीटर उत्तर की ओर जाता है, फिर बाएं ओर घूमता है और 4 किलोमीटर जाता है, फिर दाएं ओर घूमता है और 5 किलोमीटर जाता है, और फिर वह दाएं ओर घूमकर 4 किलोमीटर जाता है। तो वह अपनी यात्रा शुरू करने के स्थान से कितनी दूरी पर है? पढ़ लिया दोस्तों? बनाओ इसका स्केच बनाओ अपनी कॉपी में। बहुत इजी है, बहुत अच्छी, बहुत अच्छे ट्रिक्स भी होते हैं इसमें और भी। लेकिन दोस्तों अगर अपने बेसिक तरीके से करेंगे इसको तो कहीं से कहीं तक कोई गलती होने के चांस नहीं है। ट्रिक जितने छोटे होते हैं, जितने शॉर्ट होते हैं, मार्क्स भी उतने शॉर्ट होते हैं, बता देते हैं आपको। तो इसलिए यहाँ पे देखिए राणा 10 किलोमीटर उत्तर की ओर, फिर वापस वही बना लेते हैं, ये उत्तर दक्षिण पूरा पश्चिम वाला देख लीजिए, ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूरब है और ये पश्चिम है, ठीक है। तो राणा 10 किलोमीटर उत्तर की ओर जाता है, ये राणा यहाँ से चला और 10 किलोमीटर राणा उत्तर दिशा में चल रहा है, यहाँ से चला ये, और ये उत्तर दिशा में राणा चला 10 किलोमीटर, 10 किलोमीटर उत्तर में जाता है। अब देखो उत्तर में ऐसे हैंड रख के देख लेंगे, इधर लेफ्ट है और इधर राइट है, पता लगेगी आपको लेफ्ट और राइट। फिर वह बाएं ओर घूमता है और 4 किलोमीटर जाता है। अब बायां किधर है दोस्तों, इसका बायां किधर, इधर ही है बायां, ये बायां लेफ्ट को ही बायां बोलते हैं, समझ में नहीं आए तो लिख लो, लेफ्ट बायां होता है और राइट दायां होता है। एक बायां है, लेफ्ट बायां और राइट दायां है। तो दोस्तों इस तरफ चले, इस ओर मुड़े, कितने चले, 4 किलोमीटर चलते हैं, 4 किलोमीटर बाएं ओर मुड़ते हैं, बाएं ओर जाते हैं और फिर दाहिनी ओर घूमते हैं और पाँच किलोमीटर चलते हैं। आप इस दायां किधर भाई, इसका मुंह इधर हो गया ना, दायां किधर वापस हाथ रखेंगे तो हाथ रखने के बाद पता लगाओ कि ये जो हथेली होती है ये इधर इसका लेफ्ट हो गया और ये राइट हो गया। दाएं की बात कर रहा तो दायां इधर हो गया, तो दाएं कितना चलता है, पाँच किलोमीटर चलता है। यहाँ से यहाँ तक दाहिनी ओर मुड़ा ये और कितना चला है ये, पाँच किलोमीटर दाहिनी ओर चलता है, पाँच किलोमीटर जाता है। फिर वह दाहिनी ओर घूमकर चार किलोमीटर पहले वो चलता है। देखो एक बार, राणा दस किलोमीटर उत्तर की ओर जाता है, उत्तर दिशा में गया और फिर वह बाएं ओर घूमता है और चार किलोमीटर जाता है। फिर वह दाएं ओर घूमता है, अब दाएं ओर घूम रहा है, देखो बिल्कुल घड़ी की दिशा में दाएं ओर घूमता है और पाँच किलोमीटर चलता है। फिर वह दाहिनी ओर घूमकर चार किलोमीटर चलता है, फिर दाएं ओर घूमता है भाई। अब ये लेफ्ट है और ये राइट है, तो दायां ये हुआ इसका, ये दायां हो गया इसका, तो ये दाहिनी ओर घूमकर चार किलोमीटर चलता है दोस्तों, ये चार किलोमीटर चलता है, दाहिनी ओर घूमकर चार किलोमीटर जाता है। वह अपनी यात्रा प्रारंभ करने के स्थान से कितनी दूरी पर है, वो जहां से यात्रा प्रारंभ कर रहा था वो कितनी दूरी पर है। अब हमें दूरी नापने का मतलब ये नहीं कि पूरी की पूरी दूरी नापेंगे, अपनी यात्रा के बिंदु से सीधी दूरी बताना है आपको। अपनी यात्रा के बिंदु से उसकी सीधी दूरी बताना है। तो सीधी दूरी बताने के लिए आप देखिए कि यहाँ से यात्रा उसने दस से शुरू की थी और यहाँ से यहाँ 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 पे यहाँ पे ये, तो ये यहाँ पे चार किलोमीटर, ये पाँच और ये चार, तो यहाँ पे भी एक आयत बना हुआ है, बिल्कुल रेक्टेंगल बना हुआ है। तो इसके यहाँ पे ये वाली जो दूरी है वो कितनी हो गई, पाँच किलोमीटर हो गई। ये वाली जो दूरी है वो कितनी हुई, पाँच किलोमीटर की दूरी हो गई। कितनी दूरी हुई, पाँच किलोमीटर की दूरी हुई। यहाँ से यहाँ तक पाँच और यहाँ से यहाँ तक दस। तो वो कहता है कि अंतिम छोर तक यहाँ तक कितनी दूरी हुई, सीधी दूरी, तो क्या करेंगे, four plus ten equal to fifteen kilometre, यानी अपने प्रारंभिक बिंदु से अभी वो यात्रा करने के स्थान से कितनी दूरी पर है, तो यहाँ से अभी वो पंद्रह किलोमीटर की दूरी पे है। हमारा आंसर कौन सा हो गया, सी हो गया। दोस्तों देखिए कुछ प्रॉब्लम आ रहा है दोस्तों तो मुझे बताइए क्वेश्चंस में, अगर कुछ आता है तो बिल्कुल मुझे कमेंट कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको क्या समझ में नहीं आ रहा, क्या आ रहा है, वो सब बातें मुझे बताएंगे तो मुझे अच्छा लगेगा और मैं आगे और अच्छा मोटिवेशन क्लास देता रहूँगा आपको।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन को पढ़िए। क्वेश्चन नंबर पाँच आ गया हमारा, अच्छे से समझिए इसको। क्वेश्चन लिखा हुआ है, सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर उत्तर की ओर चला है तथा दाएं ओर मुड़कर। क्वेश्चन देखिए, सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है तथा दाएं ओर मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है, फिर दाएं ओर मुड़कर 21 किलोमीटर चलता है और अंत में बाएं ओर मुड़कर 15 किलोमीटर चलता है। तो अब वह अपने घर से किस दिशा में वह कितनी दूरी पर है? दोस्तों घबराने की जरूरत ही नहीं है, कितनी बार मुड़ो कितनी बार घूमो, बस सही दिशा में घूमना है आपको। अगर आप सही दिशा में घूमते हैं ना तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको नहीं रोक सकती है अपनी मंजिल तक जाने के लिए। तो दोस्तों अपनी मंजिल ये भी है, इससे हमें एक शिक्षा भी मिलती है कि अगर हम सही दिशा में जा रहे हैं, सही तरीके से पढ़ाई कर रहे हैं तो निश्चित रूप से आपको सफलता प्राप्त होगी। लेकिन अगर सही दिशा में नहीं जा रहे हैं तो फिर आप रास्ते में भटक सकते हैं कहीं भी। इसलिए आप रास्ते में ना भटकें, सही दिशा में जाए और सही दिशा में जाएंगे दोस्तों तो फिर नौकरी तो मिलेगी, पक्का नौकरी मिलेगी, हंड्रेड परसेंट। रेलवे में हंड्रेड परसेंट नौकरी मिलती है दोस्तों। अब सोनू अपने घर से, सोनू को शुरू करते हैं। ये उत्तर दिशा में चलेगा सोनू, ये हमने चलाया सोनू को भैया, ये देखिए यहाँ से उत्तर दिशा में सोनू चला। सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर उत्तर दिशा में चलता है। ये इसकी यात्रा 21 किलोमीटर की है, 21 किलोमीटर चला है और वो 21 किलोमीटर चलता है उत्तर दिशा में। ये दिशा हो गई इसकी, उत्तर दिशा है। उत्तर दिशा में चलता है सोनू, दस इक्कीस किलोमीटर चला है और चलता है तथा दाएं ओर मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है। इसका दायां बायां फिर वापस हो गया, ये लेफ्ट और ये राइट हो गया। तो वो चल किधर रहा है, दाएं ओर चल रहा है, तो दायां इधर है इसका। ये 9 किलोमीटर चलता है दोस्तों, यहाँ से कितना चला है ये 9 मुड़कर दाएं ओर मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है। तो ये यहाँ से यहाँ तक कितना चला, 9 किलोमीटर चलता है, ये 9 किलोमीटर चलता है। फिर वह दाएं ओर मुड़कर 21 किलोमीटर चलता है, यानी अब इस ओर दायां किधर है, ये नीचे दायां हो गया, यानी राइट को ही दायां बोलेंगे तो नीचे नीचे क्या हो गया इसका, ये राइट हो गया और ऊपर लेफ्ट हो गया, लेफ्ट राइट हो गया, ठीक है। तो ये अब किस ओर मुड़ेगा, 21 किलोमीटर दाहिनी ओर मुड़ता है, तो वापिस उसी डायरेक्शन में आ गया है, 21 किलोमीटर इस ओर मुड़ गया है, ठीक है। 21 किलोमीटर चलता है, अंत में बाएं ओर मुड़ता है। अब अब दायां बायां देखिए भाई, अंत में किस ओर मुड़ता है ये ये अब इधर ही वापस देख लीजिए आप, इस तरफ, इस लेफ्ट हैंड को लिया हमने, लेफ्ट हैंड को लेंगे दोस्तों और ऐसे रख के देखते हैं, तो ये लेफ्ट हो गया और ये राइट हो गया, हथेली की तरफ राइट और इधर लेफ्ट हो गया। तो ये 21 किलोमीटर चलने के बाद बाएं ओर 15 किलोमीटर चलता है, यानी कि बायां किधर है, बायां किधर है भाई, ये दायां हो गया तो ये क्या हो गया, बायां हो गया। तो बाएं ओर चल रहा है, बाएं ओर 15 किलोमीटर चला, ये 15 किलोमीटर बाएं ओर चला, कितना चला, 15 किलोमीटर चलता है। अब वह अपने घर से किस दिशा में और कितनी दूरी पर है, देखिए आप, बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी क्वेश्चन है। तो ये उसका घर था, यहाँ से चलाओ 21 किलोमीटर ऐसे चला, फिर ऐसे मुड़ा, फिर ऐसे मुड़ा और ये ऐसे मुड़ा। अब लास्ट में आके उसने बोल दिया आपको कि अब अपने घर से किस दिशा में है, तो आप जवाब दे सकते हो। अब मेरी जरूरत ही नहीं है यहाँ पे, मैं मतलब आप क्वेश्चंस का जवाब दे सकते हो कि उसके घर से, यहाँ से आप ऐसे देखिए, ये उसके घर से किस दिशा में है, यहाँ से देखेंगे तो ये कौन सी दिशा हो गई, पूर्व दिशा हुई, यानी उसके घर से किस दिशा में है, पूर्व दिशा में। कितनी दूरी पर है, दूरी भी बताना है आपको, कितनी दूरी पे है। तो दोस्तों देखो, दूरी देखो, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक कितनी दूरी है, 9 किलोमीटर, तो ये हो गई यहाँ तक। फिर इधर कितनी दूरी है, 15 किलोमीटर दूरी ये हो गई। तो 9 प्लस 15, 9 और 15 कितने हो गए, 24 किलोमीटर।
24 किलोमीटर और किस दिशा में? पूर्व दिशा में। आंसर क्या आया हमारा? 24 किलोमीटर पूर्व दिशा में आंसर आ गया हमारा। है क्या इसमें कहीं पे 24 किलोमीटर? देखो ये थोड़ा सा गलती कर दिया दोस्तों, आपने अगर इधर मोड़ने की बजाय इधर मोड़ दिया इसको तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? 24 किलोमीटर पश्चिम दिशा में आ जाएगा। आंसर क्या आ जाएगा? 24 किलोमीटर पश्चिम में आ जाएगा, जबकि हमारा आंसर क्या है? 24 किलोमीटर किस दिशा में है? पूर्व दिशा में है। तो हमारा सही आंसर क्या है? बी ऑप्शन हमारा सही आंसर है। मुझे नहीं लगता दोस्तों आपको प्रॉब्लम आ रहा होगा, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत अच्छे से आप समझ सकते हो इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, स्क्रीन पे देखो आप, बिल्कुल आप अच्छे से समझ सकते हैं, क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ सकते हैं, सोल्व भी कर सकते हैं। चुटकियों का है, फटाफट पढ़ते जाओ, दायां बायां दायां बायां मोड़ते जाओ। दोनों अपने घर से, बस आपको पता होना चाहिए कि दायां किधर है बायां किधर है। अगर आपको पता है कि दायां किधर है बायां किधर है तो कोई टेंशन नहीं है, आप इजीली उसको कर सकते हो। लेकिन अगर आपको पता नहीं दायां किधर है बायां किधर, तो अनशन तरीके से भागोगे दिशाओं में। जब आपको दिशाएं पता नहीं है तो करेंगे कैसे? तो इसलिए आपको दिशाओं के बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। दायां किधर है बायां किधर है ये भी याद होना चाहिए। लेफ्ट और राइट हिंदी में समझ में नहीं आता है दोस्तों तो इंग्लिश में कर सकते हैं आप, लेफ्ट लेफ्ट एंड राइट अच्छे से समझ में आता है। हिंदी में थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है दायां बायां में, लेकिन लेफ्ट राइट में तो आप समझ ही जाएंगे लेफ्ट हैंड किसे कहते हैं राइट हैंड किसे कहते हैं। वहाँ भी आप एक ऑप्शन है आपके, एक आगे बढ़ने का एक ऑप्शन है कि आपको दायां बायां समझ नहीं पड़ रहा तो लेफ्ट राइट से आप समझ सकते हैं। अंडरस्टैंड। सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर उत्तर की ओर चलता है तथा दाएं ओर मुड़कर 9 किलोमीटर चलता है, फिर दाएं ओर मुड़कर 21 किलोमीटर चलता है। कितनी बार मुड़ रहा भाई ये? 21 किलोमीटर एक उत्तर में चला, फिर ये 9 किलोमीटर दाएं ओर 9 किलोमीटर चला, फिर दाएं ओर मुड़ के 21 किलोमीटर चला और अंत में बाएं ओर मुड़ के 15 किलोमीटर चला। कितनी चीज़ें? 1 2 3 4 बार हो गया हमारा। ऐसे भी कर सकते हो आप, एरो लगा के 4 बार, जितनी बार दिया उसको एरो कर लो, उससे पता रहेगा कि कोई छूट तो नहीं गया। कई बार 3 बार ही चल कर रुक गए हम, या बीच में कोई छूट जाता है, तो ऐसे एरो करने से एक बेनिफिट मिल जाता है कि हमें जितनी बार दे रखा है उतनी बार ही हम घूम पाएंगे। देखिए अब सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर उत्तर में चलता है, तो सोनू अपने घर से निकला, ये सोनू, और उत्तर दिशा में चलता है। ये उत्तर दिशा ऊपर ही होती है दोस्तों, नीचे पूरा उत्तर दक्षिण होती है, इधर पूरब और इधर पश्चिम। नहीं आता समझ में तो पहले ही लिख लिया करो, उत्तर, दक्षिण, पूरब और ये पश्चिम दिशाएं, चार दिशाएं। सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर चलता है। ठीक है दोस्तों, 21 किलोमीटर चला दिया हमने सोनू को। सोनू यहाँ से <coughs> सोनू यहाँ से 21 किलोमीटर चलने के बाद उत्तर दिशा में चलता है तथा दाएं ओर मुड़कर 9 किलोमीटर चला। तो दाएं किधर मोड़ेंगे, हथेली की तरफ दाएं मोड़ेंगे इसको दोस्तों। तो हमने इसको दाहिनी ओर मोड़ा इसको, और दाहिनी ओर मोड़ के इसको चलाया 9 किलोमीटर, ये 9 किलोमीटर चलता है। फिर दाएं ओर मुड़ के 21 किलोमीटर चलता है। तो फिर दाएं ओर कैसे मोड़ेंगे इसको, अब इसके यहाँ पे हाथ रखा है तो ये वापस, ये राइट है, नीचे राइट है, ऊपर लेफ्ट है, तो जो राइट होता है इसी को दायां बोलते हैं। तो दाहिनी ओर इसे मोड़ेंगे, ये दाएं ओर मोड़ा और 21 किलोमीटर फिर चलाया इसको। दाहिनी ओर मोड़ के कितना चलाया, 21 किलोमीटर इसको हमने चलाया। अंत में मुड़ के चलता है, अंत में बाएं ओर मुड़कर 15 किलोमीटर चलता है। तो अभी अंत में ये क्वेश्चन दोस्तों अभी पहले सोल सोल्व किया है क्या हमने, ये क्वेश्चन अभी तो हमने सोल्व किया है। सोनू अपने घर से 21 किलोमीटर ये चलता है, ये अभी तो हमने सोल्व किया है इसको। ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया दोस्तों, हाँ ये क्वेश्चन दोबारा रिपीट हो गया हमारा, कोई बात नहीं, ये क्वेश्चन दोबारा आ गया हमारे पास, एक ही क्वेश्चन दोबारा आ गया। आंसर आपको पता है इसका आंसर क्या है, अभी हाल हमने सोल्व किया था इसको, वही क्वेश्चन से दो बार आ गया क्वेश्चन, चलो कोई बात नहीं, नेक्स्ट चलते हैं। गीता पूर्व की ओर मुख करके 6 किलोमीटर चलती है, पहले बार 6 किलोमीटर चलती है, फिर बाएं ओर मुड़ती है और 5 किलोमीटर चलती है, फिर बाएं ओर मुड़ती है 6 किलोमीटर चलती है और अंत में बाएं ओर मुड़कर 5 किलोमीटर चलती है। कितनी बार आया, 1 2 3 4 बार आया, यानी 4 बार मुड़ेंगे इसको हम। स्टार्ट करो, गीता का मुंह पूर्व दिशा में है, ये गीता यहाँ से चली पूर्व दिशा की ओर चली और 6 मीटर की दूरी तय करती है।
फिर बाएं ओर मुड़ती है। अब इसका स्क्रीन की तरफ ऊपर की तरफ बायां, नीचे की तरफ दायां। मैंने पहले बताया था दोस्तों, जिस तरफ हाथ होता है हमारा, मैंने पहले ही बोला था जिस तरफ हाथ होता है स्क्रीन की तरफ लेफ्ट होता है और हथेली की तरफ राइट होता है। तो अब और जो लेफ्ट होता है इसी को ही बायां बोलते हैं और राइट को बोलते हैं दायां, इसको दायां बोलते हैं। तो अब हम इसको क्या है, बाएं ओर, बाएं ओर मुड़ती है। देखो सेकंड पार्ट्स में क्या चलता है, बाएं ओर पाँच, पाँच मीटर चलती है। तो बाएं ओर मोड़ा हमने इसको और कितनी चलाई, पाँच मीटर की दूरी बाएं ओर मुड़ के चलिए, पाँच मीटर चलती है। फिर बाएं ओर मुड़कर छः मीटर चलती है। अब इसका, इसका बायां इधर है, ये लेफ्ट है और ये राइट है, तो बायां इधर मुड़ेगी, बाएं और इधर मोड़ा और अब चलती है ये छः मीटर की दूरी फिर तय करती है। ठीक है, कहाँ तक चल गए हम, एक दो तीन बार मुड़ चुके, एक बार दो बार तीन बार मुड़ चुके और अंत में बाएं ओर मुड़कर पांच मीटर चलती है। इसका बायां, इसका बायां नीचे है, इसका बायां, इसका बायां नीचे है। यहां से मुड़कर ये कितनी चलती है, पांच मीटर की दूरी तय करती है। यहां से मुड़कर कितनी दूरी तय करती है, पांच मीटर की तय करती है। तो बताओ वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। अब प्रारंभिक, भाई यहाँ से तो शुरू किया था, बैठो दोस्तों आप देखो, यहाँ से शुरू किया था उसने, यहाँ से शुरू किया, ऐसे घूमता घूमता वापस उसी बिंदु पर आ गया। तो अब कितनी जीरो किस पर आ गया है, जीरो। प्रारंभिक दूरी से कितनी दूरी पे है, जीरो दूरी पे है। तो आंसर क्या आ गया हमारा, जीरो मीटर। देखो ऐसे क्वेश्चंस आ जाते हैं दोस्तों, जहां से शुरू हुए वहीं पहुंच गए तो उसका आंसर जीरो ही आता है, क्योंकि अब दूरी कहाँ बची है तो उसको शो करेंगे हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन एक जैसे ही आ रहे दोस्तों ये तो आप सोल्व कर सकते हैं। रमेश पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चलता है, रमेश पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चलता है, फिर बाएं ओर, फिर बाएं ओर दो किलोमीटर चलता है, फिर दाएं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर चलता है और अंत में वह अपने दाएं ओर दो मीटर की दूरी तय करता है। तो रमेश प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है? एक दो तीन चार पांच बार मुड़ रहा दोस्तों ये, किस दिशा में, दिशा बताना आपको इसमें भी। देखो आप, रमेश पश्चिम की ओर तीन किलोमीटर चला, यहाँ से शुरू किया रमेश ने, पश्चिम की ओर चला, तीन किलोमीटर की दूरी तय करता है पश्चिम दिशा में।
और बाएं ओर मुड़कर दो किलोमीटर चला। बायां, बायां किधर है दोस्तों? नीचे की ओर बायां है, ये बायां है। यहाँ पे दो किलोमीटर चला और बाएं ओर मुड़ता है, दो किलोमीटर चलता है, फिर वह अपने दाएं ओर मुड़ा। अब इसका दायां देखो, इसका दायां तो हथेली की ओर है, ये हथेली की ओर है दायां इसका, ये यहाँ से दायां मुड़ा और दाएं मुड़कर फिर अपने दाएं और मुड़ा और कितना चला है दाएं ओर मुड़कर, दाहिनी ओर, इसके दाहिनी ओर, इसका दायां, इसका दायां ये है, दो किलोमीटर चला है, है ना। तो प्रारंभ में तीन किलोमीटर चलता है, फिर बाएं ओर मुड़ता है, दो किलोमीटर चलता है और फिर वे अपने दाएं ओर और मुड़ा और तीन किलोमीटर चलता है, ये तीन किलोमीटर की दूरी तय करता है। और अंत में वह अपने दाएं ओर मुड़कर दो किलोमीटर चलता है। इसका दायां, इसका दायां देखिए दोस्तों, इसका दायां किधर है? इसका दायां ये है, ये ऊपर दायां इसका, अंत में दाएं ओर मुड़ता है और कितनी दूरी तय करता है वो? दो किलोमीटर की दूरी तय करता है। ये दो किलोमीटर, ये दो किलोमीटर की दूरी तय करता है। ऐसे चला दोस्तों, तीन किलोमीटर, दो किलोमीटर, तीन किलोमीटर, दो किलोमीटर। हमारा कंप्लीट हो गया क्वेश्चन। अब रमेश अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है? रमेश अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है? रमेश की दिशा बतानी है। र-, ऐसे नहीं पूछा कि रमेश का प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पे है। ये अगर ऐसे पूछ भी लेवे तो भी बता सकते हैं, लेकिन इसका इससे संबंध नहीं बताया। इसका पूछा इसके साथ में कि इसका क्या डायरेक्शन रहेगा, तो आपको इसके बारे में बताना है दोस्तों। समझ में आया कि नहीं आया आपको? बिल्कुल आप ऐसे देखिए, यहां से तीन किलोमीटर हुआ, जब यहां से यहां तक एक यहाँ पे भी एक आयत बना हुआ है पूरी तरह से, ये दो किलोमीटर, ये दो किलोमीटर, ये तीन है, तो यहाँ से यहाँ तक भी आपका ये क्या हो जाएगा, ये भी आपका दो किलोमीटर हो गया ऐसे। तो यहाँ से अगर इसकी दूरी पूछा जाए तो दो प्लस तीन किलोमीटर बराबर पाँच किलोमीटर की दूरी तो है। कहाँ से? अपने प्रारंभिक स्थान से ये पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। इन दिस टाइम ये यहाँ से अपने प्रारंभिक स्थान से पाँच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। अब ये तो पूछा ही नहीं।
पूछा ही नहीं, लेकिन अगर पूछ लेंगे तो हम निकालेंगे ऐसे, इसलिए आप ऐसे भी याद रखिए। लेकिन उसने तो पूछा है कि रमेश अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, तो यहाँ से ये वाली दिशा कौन सी है दोस्तों? ये वाली दिशा देखिए आप, पश्चिम दिशा है। किस दिशा में है प्रारंभिक स्थान से? पश्चिम में। अब अगर वो न्यू पूछता कि रमेश का मुंह किस दिशा में है, तो रमेश का मुंह उत्तर दिशा में है। लेकिन उसने न्यू कहा कि रमेश अपने प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, तो भैया यहाँ से वो पश्चिम दिशा में है, है ना। लेकिन अगर क्या कहा मैंने, रमेश किस दिशा में है तो पश्चिम में है, लेकिन अगर वो न्यू कहता रमेश का मुंह किधर है, तो फिर रमेश का मुंह उत्तर दिशा में है। समझ में आया दोस्तों? तो कैसी लगी क्लास आपको? और अच्छे से समझिए इसको, एंजॉय कीजिए इसमें, एंजॉय करके समझिए। बहुत इजी है दोस्तों। इस प्रकार से एरो लगा सकते हो और उससे पता लग जाएगा आपको कि एरो लगाने से ये पता रहेगा कि आपको कितनी बार घूमना है इसमें, और उतनी बार घूम रहे हैं ना आप इसमें। देखो एक दो तीन चार पाँच ऐसे, तो एक दो तीन चार आपको पता लग गया कि कितनी बार घूम रहे इसमें। पश्चिम की ओर शुरू किया, पश्चिम की ओर चलाए, स्टार्टिंग में एक बार हो गया, फिर बाएं ओर मुड़ा, फिर बाएं ओर मुड़ गया, दो बार हो गया, फिर दाएं ओर मुड़ा, ये दाएं ओर मुड़ा, तीन बार हो गया, फिर इस प्रकार से चार बार हो गया, ठीक है ना। तो जितनी बार मिला उतनी बार हम इसमें घूम चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया दोस्तों। अभी हाल हम क्वेश्चन कर रहे हैं, वही क्वेश्चन है इसमें, बिल्कुल सेम टू सेम है, कुछ भी नया नहीं है। पंद्रह किलोमीटर की यात्रा की इसने, पूर्व में चला, फिर वह उत्तर में घूमकर पंद्रह मिल पंद्रह किलोमीटर चला, फिर पश्चिम में घूमकर पंद्रह चला। अब कितना दूर है? तो पूर्व में पंद्रह किलोमीटर चला। पहली बात ये, पूर्व दिशा में चला, यहाँ से कितना चला? पंद्रह किलोमीटर पूर्व में चला, यात्रा की। उत्तर में घूमा, अब उत्तर दिशा में घूम के पंद्रह किलोमीटर चला। उत्तर दिशा आप जानते हो किस तरह पे उत्तर, उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, इस तरफ घूमा है और घूम के कितना चला? पंद्रह किलोमीटर की यात्रा की, यात्रा की और फिर पश्चिम की ओर में घूमा और पंद्रह किलोमीटर चला। पश्चिम इधर है, पंद्रह किलोमीटर चला, पश्चिम में घूम के पंद्रह। अब वह प्रारंभिक अब वह प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है?
यहाँ से पूछ रहा दोस्तों, घूम फिर का आया, यहाँ से पूछा उसने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पे है ये, ये दूरी बताओ आप। तो ऐसे पता लग गया सारी दूरी बराबर है। ये वाली दूरी कितनी हो गई आपकी, पंद्रह किलोमीटर। और पूछे कि प्रारंभिक स्थान से किस दिशा में है, तो उत्तर दिशा में बताएंगे इसको। किस दिशा में बताएंगे दोस्तों, प्रारंभिक स्थान से उत्तर दिशा में। ऑप्शन हो गया हमारा ए। क्वेश्चन को पढ़ो दोस्तों, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लीला एक स्थान से चलती है और एक किलोमीटर पूर्व की ओर जाती है, फिर वह बाएं ओर घूमती है। एक किलोमीटर पूर्व में जाने के बाद बाएं ओर घूमती है, दो किलोमीटर चलती है, फिर वह दाएं ओर घूम के दो किलोमीटर जाती है, फिर वह चलकर अपनी दाएं ओर दो किलोमीटर जाती है और एक स्थान तक जाती है, जहां से वह फिर एक किलोमीटर बाईं ओर चलती है। कितनी बार घूम लिए दोस्तों, देखो एक दो तीन चार पांच बार घूम रहा है। अब आपको बताना कितनी दूरी पर गया है। अब आपको बताना कि ये लीला कितनी दूरी पर गई। लीला स्टार्ट करते हैं हम, लीला का काम शुरू करते हैं भाई। देखो पहले ये पता कर लो वापस, इसकी चारों दिशाओं में ये उत्तर है, ये दक्षिण है, ये पूरब है और ये पश्चिम है। चार दिशाएं हो गई। ये तो आपको याद होना ही चाहिए, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, चार दिशाएं। बार बार मैं आप ही को बता रहा हूँ कि जब दिशाएं पढ़ रहे हैं हम, डायरेक्शन पढ़ रहे हैं दोस्तों, तो डायरेक्शन की एक एक चीज हमें पता होना चाहिए। और डायरेक्शन की चीजें याद करने के लिए हमारे पास कुछ हो है भी तो नहीं कि उसको याद करें। उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम, उसकी उपदिशाएं, उपदिशाओं के बाद में हमारे पास लेफ्ट राइट, लेफ्ट राइट के बाद और बचा क्या, और कुछ भी नहीं बचा है। बस उसी को देखना है आपको कि बस लेफ्ट राइट सही तरीके से चूज करके आपको चलना है, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी, अदरवाइज प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है दोस्तों।
शुरू करते हैं। लीला एक स्थान से चलती है और एक किलोमीटर पूरब दिशा की ओर जाती है। लीला को शुरू करते हैं। एक स्थान से चली है और एक किलोमीटर चली, एक किलोमीटर पूर्व दिशा में चली है। पूर्व दिशा है दोस्तों, एक किलोमीटर चला दी मैंने लीला को पूर्व दिशा में, और फिर वह बाएं ओर घूमकर दो किलोमीटर चलती है। अब बायां किधर है इसका? ये बायां ऊपर की ओर है, ये चली दो किलोमीटर, दो किलोमीटर चलती है, बाएं ओर घूम के दो किलोमीटर चलती है, फिर दाएं ओर घूम कर दो किलोमीटर। अब इसका दायां किधर है? उत्तर की ओर मुंह हो गया इसका, ये लेफ्ट और ये राइट है, तो इसका दायां किस ओर है दोस्तों? अब देखिए आप, बाएं ओर घूमती है और दो किलोमीटर बाएं ओर चलाई मैंने इसको, लेकिन अब अब फिर दाएं ओर घूमकर दो किलोमीटर चलती है, तो इसका दायां इस ओर है और ये दो किलोमीटर चलती है। फिर वह फिर वह चलकर अपनी दाएं ओर दो किलोमीटर चलती है। अब इसका दायां, ये लेफ्ट है और ये राइट हो गया नीचे, तो इसका दायां दो किलोमीटर ये हुआ, दो किलोमीटर चलती है और एक स्थान तक जाती है, जहां से वह फिर एक किलोमीटर बाएं ओर मुड़ती है। अब वापिस दोस्तों, अब इसका बायां किधर है? ये इसका लेफ्ट हो गया, ये इसका राइट हो गया, तो बायां इधर है, इस ओर है, तो इस ओर जाती है वो एक किलोमीटर, एक किलोमीटर इस तरफ जाती है। ऐसा डायग्राम बना, एक किलोमीटर ऐसे चली, ऐसे चली, ऐसी चली, ऐसी चली। तो वो कहता है कि अब वह पर अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है। प्रारंभिक, अब यहाँ पहुंच गई दोस्तों, ये यहाँ पे पहुंच चुका है, ये ये इस जगह पहुंच गई, और इसका ये इसका स्टार्टिंग पॉइंट है, जहाँ से इसने स्टार्टअप किया है, स्टार्ट पॉइंट है इसका ये, तो यहाँ से शुरू किया था और ये यहाँ पे स्टॉप हो गया इसका काम। <clears throat> यहाँ स्टॉप हुआ तो क्या करेंगे, इसको ऐड करते हैं यहाँ से यहाँ तक। देखिए आप दोस्तों, यहाँ से जब ये दो किलोमीटर है, ये दो है, ये दो है, तो मुझे लगता है कि ये यहाँ पे भी दो किलोमीटर है। <clears throat> मुझे लगता है ये भी दो किलोमीटर है, क्योंकि ये पूरा क्या बना हुआ है, एक प्रकार का स्क्वायर बना हुआ है, वर्ग बना हुआ है। देखिए आप, तो इसको ऐड कैसे करेंगे? एक किलोमीटर तो ये है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी है, फिर यहाँ से यहाँ तक दो किलोमीटर हुई और यहाँ से यहाँ तक एक किलोमीटर हुई, तो टोटल दूरी कितनी हुई? चार किलोमीटर। अब वो अगर अपने से पूछ भी लेवे दोस्तों कि किस दिशा में है, तो अपने घर से तो वो पूरब दिशा में ही है। कौन सी दिशा में है? पूर्व दिशा में है। और हमारा आंसर क्या हो गया यहाँ पे? चार किलोमीटर। दोस्तों तो आज की क्लास दोस्तों यहीं समाप्त करते हैं, कल इसी समय पे फिर मिलेंगे। और दोस्तों फटाफट अपने दोस्तों को बताइए और सारे दोस्तों के अंदर वीडियो शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए, तो मैं और अच्छा बताऊंगा और अच्छा कमेंट कीजिए इस पर। तो दोस्तों जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।